यूं तो महंगाई या अन्य किसी मुद्दे पर विपक्ष रोज ही कोई न कोई प्रदर्शन कर रहा है, लेकिन छत्तीसगढ़ में विरोध करने का अलग ही अंदाज कांग्रेसी विधायकों ने दिखाया। छत्तीसगढ़ में महंगाई को लेकर विरोध जताते हुए कांग्रेस विधायकों का अनूठा अंदाज देखने को मिला। कांग्रेस विधायक पेट्रोल और डीजल की बढ़ी कीमतों का विरोध जताने के लिए बैलगाड़ी से विधानसभा निकले। कांग्रेस के प्रदेश कार्यालय राजीव भवन से शुरू हुई बैलगाड़ी यात्रा में कांग्रेस के विधायक मोदी और रमन सरकार की विरोधी भरी तख्तियां भी लिए हुए थे।
रमन सरकार ने जो अनुपूरक बजट 2033.71 करोड़ का प्रस्तुत करने का ये ढोंग रचा है, ये पूरी तरह से अव्यवहारिक है और समस्त मुद्दों को लेकर आज हम सदन की कार्रवाई में भाग लेंगे, जिसमें महंगाई की बात, डेंगू की बीमारी से होने वाली मौतों की बात, अस्पतालों की दुर्व्यवस्था की बात, शैक्षणिक संस्थाओं की कमी की बात, अनेकों कर्मचारियों को छले जाने की बात, उनके वेतन की विसंगतियों की बात, बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जिनको हम लोग आज सदन में उठाएंगे।
छत्तीसगढ़ विधानसभा ने दो दिवसीय विशेष सत्र को बुलाया है। इसमें किसानों को बोनस के फंड की व्यवस्था करने के लिए राज्य सरकार अनुपूरक बजट पेश करेगी। वहीं कांग्रेस महंगाई के मुद्दे पर काम रोको प्रस्ताव लाकर चर्चा करने की मांग करेगी। कांग्रेस की बैलगाड़ी यात्रा में पीसीसी अध्यक्ष और पाटन विधायक भूपेश बघेल, पूर्व मंत्री सत्यनारायण शर्मा ने विधायकों का नेतृत्व किया। अपने विधायक का हौसला बढ़ाने के लिए कांग्रेस के कई नेता और कार्यकर्ताओं ने भी विधानसभा तक यात्रा की। फिलहाल इस जानकारी में इतना ही। देश दुनिया की और खबरों के लिए देखते रहिए वनइंडिया हिंदी।